देख सकते हैं पुलिस मोगे पर पहुंची है डाट बोडी मिली है पुलिस मोगे पर पहुंची है डाट बोडी मिली है पुलिस मोगे पर पहुंची है डाट बोडी मिलती है लोगों को मार्किट वालों को जब गंधी समयल आती है तो उसके बाद पुलिस को जान कर दी जाती कोई जानकारी प्लान नहीं है पुलिस ने डेड़ बोडी को कब जम लेकर पोस्ट माटम हाउस जरूर बेश दिया बड़े हैं और नाले में ही सुबह पता लगा स्मेल बहुत आ रही है इसलिए वह अभी निकाल के लिए ले गए पुलिस को बुलाया गया और एक जड़ घंटा लगा के सारा कारवाई की है डेड़ बोडी निकाली है अब वह लेकर के चले गए तो आप देख सकते हैं इसी नाले के अंदर जी है इसी नाले के अंदर टाट बोडी मिलती है लोगों को मार्कीट वालों को गंदी समयल आती है तो उसके बाद पुलिस को जानकर दी जाती है पुलिस मोके पर पहुंचती है डालेक सुबारे की टीम मोके पर पहुंचती है और डाट बोडी को यहां से निकाल कर कलतना चावला मेडिकल कोलिज के पोस्ट माटम हाउस में जुरूर भेज दिया है अला कि गंदी स्मेल यहां से आ रही थी और उसके बाद कहीं न कहीं लोग पुलिस को इस बात की जानकारी देते हैं नाले बड़े-बड़े हैं और नाले में ही सुबह पता लगा स्मेल बहुत आ रही है इसलिए वह अभी निकाल के ले गए इन जाए तो डाट बोड़े कर दिन पहाने लग रही है अभी मैं तो कुछ कह नहीं सकता है सब्सक्तां तो आप देख सकते हैं 17 नाले के अंदर डाट बोड़े मिलती है लोगों को मार्केटवारों को गंधी इसमयल आती है तो उसके बाद पुलिस को जानकर दी जाती है पुलिस मोके पर पहुंचती है डालेक शुबारे की टीम मोके पर पहुंचती है और डाड़ बोडी को यहां से निकाल कर कलतना चावला मेडिकल कोलिज के पोस्ट माटम हाउस में जुरूर भेज दिया है हालनकि गंदी स्मेल यहां से आ रही थी और उसके बाद कहीं न कहीं लोग पुलिस को इस बात की जानकारी देते हैं हालनकि कोई पहचान नहीं हुआ है कि आखिरकार डाड़ बोडी किसकी है कोन वो था और कैसे इस नाले भी डाड़ बोडी यहां पर पहुची कोई जानकारी प्लान नहीं है पुलिस ने डाड़ बोडी को कब जम लेकर कोस्ट माटम हाउस जरूर बेज दिया पुलिस को बलाया गया और एक डेड़ घंटा लगाके सारा कारवाई की है डाड़ बोडी निकाली है अब लेकर के चले गए देख सकते हैं पुलिस मोगे पर पहुची है डाड़ बोडी मिली है सुबा सुबा पुलिस मोगे मिलती है अलाएक डाड़ बोडी को पुलिस कब जम लेकर पोस्ट माटम हाउस जरूर बेज दिया